हेलो गाइस, स्वागत है prem ka rasoi and tips and vlogs में। तो गाइस आज हम बनाएँगे पपीते का चोखा। पपीता का चोखा बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है, वो भी बहुत कम समय में बना के तैयार करूँगी। दाल चावल के साथ खाइए, अपना मनपसंद पराठा के साथ खाइए, बहुत बढ़िया लगता है खाने में। पपीता को सब्जी बना के खाइए, चोखा बना के खाइए या काचे खाइए, तो गाइस बहुत फ़ायदेमंद होता है पपीता। तो हम चलिए आज इसको टेस्टी चोखा बना के तैयार करेंगे। चोखा बनाने के लिए हमने 500 ग्राम के लगभग ये पपीता लिए हैं। पपीता हमने कांचा लिए हैं, तो इसको बढ़िया से पहले छील के तैयार करेंगे, उसके बाद बनाना स्टार्ट करेंगे। आप लोग भी बनाइएगा तो कांचा के बनाइएगा, कांचे से बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है चोखा। तो इसको सबसे पहले ये लंबा शेप में इस तरह से काट लेंगे, उसके बाद छोटे छोटे लंबा लंबा पीस काट के छीलेंगे, उसे बहुत आसानी से छीला जाता है। ये देखिए इसमें कितना बीज निकल रहा है, तो इस तरह से जाली इसको पूरे निकाल लेंगे। जाली इसमें बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। इस तरह से बढ़िया से छीलने के बाद इसको पलट के चाकू से या छीलनी से इस तरह से छील लेंगे। पपीता में थोड़ी सी जाली रहेगा तो चोखा कड़ुआ लगेगा, तो इसको इस तरह से बढ़िया से निकाल लेना है। चाकू से भी बहुत आसानी से छिला जाता है। इस तरह से ये देखिए दोनों तरफ से जाली निकाल के छील लेना है। उसके बाद बड़ा बड़ा पीसेस में इस तरह से काट लेना है। उसके बाद बढ़िया से इसको साफ पानी से वॉश कर लेंगे। दो सीटी इसको लगाएंगे। दो सीटी में बहुत अच्छा से बॉयल हो जाता है। तो गाइस बड़ा या छोटा कैसे भी इसको काट के तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसको बॉयल करना है। तो ये देखिए हमने बॉयल करके तैयार कर लिए है, बढ़िया से ठंडा हो गया है। इस तरह से पपीता को टूटना चाहिए, एकदम जैसे आलू बॉयल करते हैं उसी तरह से बॉयल इसको करके तैयार कर लिए हैं। दो मीडियम साइज टमाटर को बारीक बारीक चॉप कर लिए हैं, कुछ हमने तड़का के लिए तैयार किए हैं। तो ये तीन चार कलियाँ लहसुन को कूच लिए हैं, छोटा सा अदरक का टुकड़ा को कद्दूकस कर लिए हैं, तीन मिर्ची को लंबा शेप में काट के तैयार कर लिए हैं। ये हमने एक नींबू लिए हैं, तो पूरा नींबू का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो सबसे पहले पपीता ठंडा हो गया है, इसको इस तरह से पानी को निचोड़ लेंगे। तड़का लगाते समय पे पानी पपीता में नहीं रहना चाहिए, तो ये पपीता के पानी जब ज़रूरत पड़ेगा तो इस्तेमाल करेंगे।
तो ये देखिए कितना पानी पपीता में से निकल रहा है, क्योंकि पानी डाल के इसको बॉयल हुआ है। ये पानी भी इसका बहुत फ़ायदेमंद होता है तो इसको हम साइड में रख देते हैं। उसके बाद पपीता को बढ़िया से इस तरह से फोड़ लेंगे, जैसे आलू को फोड़ते हैं उसी तरह से, लम्स नहीं रहना चाहिए इसमें। तो गाइस पपीता को बॉयल करते समय पे ध्यान रखना है कि दो सीटी से ज़्यादा नहीं लगाना है, नहीं तो ज़्यादा पक जाएगा। तो जैसे कि आप लोग का वीडियो में दिखाए हैं उतना ही पकना चाहिए। उसके बाद इस तरह से मसाल के हमने तैयार कर लिए है। गैस पे हम कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई बढ़िया से गर्म हो गया है, इसमें हम सरसों तेल ऐड करेंगे। ज़्यादा से सरसों तेल में बनाइएगा, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। अदरक हमने जो कद्दूकस करके रखे हैं उसको भी ऐड कर लेंगे। उसके बाद इस तरह से 10-12 सेकेंड चलाएंगे। हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसमें लहसुन मिर्ची को ऐड कर लेंगे। उसके बाद इसको भी 10-12 सेकेंड इस तरह से चलाएंगे। उसके बाद टमाटर को ऐड कर लेंगे। टमाटर ऐड करने के बाद साथ ही साथ कुछ इसमें मसाला पाउडर को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। दो तीन चुटकी के लगभग हल्दी पाउडर को ऐड कर लेंगे। हल्दी पाउडर ज़्यादा नहीं ऐड करना है। आधा चम्मच के लगभग इसमें धनिया पाउडर को ऐड कर लेंगे। साथ ही साथ एक चम्मच के लगभग कश्मीरी मिर्ची पाउडर को ऐड कर लेंगे। इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है चोखा का। सारे मसाला डाल के बढ़िया से इसको एक मिनट तक भूजेंगे। एक मिनट के लगभग हो गया है। जो हमने पानी रखे हैं पपीता का, उसको इसी में ऐड कर लेंगे। गैस के फ्लेम अप डाउन करके मसाला को बढ़िया से पका लेंगे। दो तीन मिनट के लगभग हो गया है, मसाला बढ़िया से भुजा गया है। अब इसमें हम एक चम्मच के लगभग नींबू के जूस ऐड कर लेंगे। चोखा थोड़ा खट्टा खाना पसंद करते हैं तो एक चम्मच के लगभग नींबू को ऐड कर सकते हैं, नहीं तो नींबू स्किप कर सकते हैं। लेकिन नींबू से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है चोखे का। मसाला में चोखा डाल के लगभग तीन से चार मिनट गैस के फ्लेम तेज करके भूजेंगे कि जो इसका पानी है बढ़िया से सूख जाए। बढ़िया से सूखेगा तभी टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा चोखा का। छोड़ना नहीं है इसको, इस तरह से चलाते हुए बढ़िया से इसको पानी को सुखा देना है। जैसे कि गाइस देख रहे हैं तीन चार मिनट का लगभग हो गया है, पानी बढ़िया से सूख गया है, कढ़ाई से तेल छोड़ दिया है। इसी तरह से रहना चाहिए। तो ये देखिए एकदम परफेक्ट बनके चोखा तैयार हो गया है। अब इसको हम दूसरा बाउल में निकाल लेंगे। तो गैस को बंद कर देंगे।
तो गाइज़ लीजिए हेल्दी और टेस्टी पपीता के चोखा बनके तैयार हो गया है। तो आशा करती हूँ कि ये आप लोग का चोखा बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो लाइक करके वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा कि जैसे वीडियो अपलोड करूँ, आप लोग के पास तक पहुँचता रहे। इसी के साथ मिलते हैं अगला वीडियो में।